यार कल तुम्हारा ipmat indore का एग्जाम है, तो तुम लोगों के लिए बहुत मेरे दिल से best wishes, best of luck. तुम लोगों को एक मैसेज देना चाहता हूँ जो मेरे टीचर ने वर्बल एबिलिटी के दिया था जब मैं कैट देने के लिए गया था, और उनका वो जो मैसेज था उसने मुझे एग्जाम में बहुत हेल्प करी। आप लोग कल एग्जाम देने जा रहे हो ना, तो एग्जाम में सुबह सुबह ऐसे सोच के जाना जैसे मैं एक बीच पार्टी पे जा रहा हूँ। इसका मतलब ये नहीं है कि बियर की बोतल लेके पहुँच गए एग्जाम सेंटर, नहीं। इस बात का ना एक बड़ा डीप मीनिंग है। इस बात का मतलब ये है कि एग्जाम देने जा रहे हो ना, तो ऐसा सोच के जाना कि यार ये एक ऐसा एग्जाम है जो इंपॉर्टेंट है और इसके लिए मैं अपना बेस्ट एफर्ट दूँगा। बट कभी भी ये मत सोचना कि यार ये एग्जाम मेरी लाइफ चेंज कर देगा या ये एग्जाम मुझे अपने बेस्ट ड्रीम कॉलेज में लेके जाने वाला है। अगर आप अपने दिमाग में इतना प्रेशर बना लोगे, इतना ज्यादा अपने आप को पुश कर दोगे कि भैया ये तो मेरा लाइफ चेंजिंग एग्जाम है, तो एंजाइटी में गलती होने के चांसेस हमेशा बढ़ते हैं। नर्वस आप फील कर रहे होगे, नर्वस फील करना बहुत जेन्युइन इमोशन भी है, आप करो, आपको अभी फीलिंग हो रही है उसको एंजॉय करो उस फीलिंग को। पर कल सुबह जब हमें उठना है, हमें बिल्कुल एक फ्रेश माइंड से उठना है और हमें अपने आप को यही कहना है कि भाई आज तो बस पार्टी का दिन है, आज तो मैं पूरा अपना बेस्ट दे के आऊँगा। अपने एग्जाम के लिए सुबह सुबह कोई भी बेकार की बातें, खामखा की ज्यादा प्रैक्टिस, कुछ इधर उधर का टॉपिक में दिमाग लगाना, उन सब चीजों में मत पड़ जाना। जो आप में से लोग iim indore में सेलेक्ट होने वाले हैं ना, उनको भी अभी यही लग रहा होगा कि यार अभी भी प्रिपरेशन नहीं हुई है, अभी भी प्रिपरेशन कम रह गई है, अभी भी कुछ करना रह गया है। एक बहुत जेन्युइन इमोशन है, हर किसी को हमेशा यही लगता है। पर आपने अपना बेस्ट दे चुके हो आप, अब आपको बस कल जाके एग्जाम में देना है। और एक लाइन बहुत अच्छे से याद रखना, if it is difficult it is difficult for everyone. अगर कल एग्जाम डिफिकल्ट आए, आपसे क्वेश्चन ना सॉल्व हो रहे हो, याद रखना डिफिकल्ट सिर्फ आपके लिए नहीं है एग्जाम है, जितने भी अब दूसरे कैंडिडेट्स हैं सबके लिए डिफिकल्ट है और आपको बस दूसरों से आउट परफॉर्म करना है। यहाँ पे सेलेक्ट होने के लिए बोर्ड्स की तरह यहाँ 99% बिल्कुल भी रिक्वायर्ड नहीं है। कल के एग्जाम के लिए अपना सारा सामान रेडी कर लो, एडमिट कार्ड ले जाओ, अपने वॉलेट को अवॉइड करना लेके जाना, अपने पैसे अपनी जेब में लेके जाना, एंड अपने फोन को भी कोशिश करना कि तुम छोड़ सको, बट अगर इंपॉर्टेंट है तो लेके जाना बाहर कहीं लॉकर रूम में या किसी शॉपकीपर को पैसे देके उनके हाथ में पकड़ा देना सेफ्टी के लिए। बेस्ट ऑफ लक गाइस कल के एग्जाम के लिए, दिल से आप लोगों के लिए बेस्ट विशेस। कल आपके एग्जाम के एनालिसिस वीडियो आ जाएगी एग्जाम खत्म होने के बाद, और एक्सपेक्टेड कट ऑफ की वीडियो भी कल आ जाएगी, तो उसके लिए चैनल को याद से सब्सक्राइब कर लेना। बाय।